आज से जम्मू व कश्मीर Academy of Art, Culture and Language की जानिब से दो रोज़ा गोजरी लोक गीत मेला का इनकाद किया जा रहा है और इसका मकसद गोजरी कल्चर और ज़ुबान को फ़रोग़ देना है। हमारे साथ अभी खुसूसी बातचीत के लिए डॉक्टर शाहनवाज़ चौधरी जी मौजूद हैं, जो गोजरी शोबा के यहाँ पर हेड हैं। हम इनसे बातचीत करेंगे और इस इस मेले के हवाले से खुसूसी बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि किस मकसद से इस मेले का इनकाद किया जा रहा है और कहाँ कहाँ से सिंगर हजरात इस मेले में हिस्सा लेने आ रहे हैं। सर, सबसे पहले तो खैर मकदम है आपका हमारे LAZAWAL चैनल में।
शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
शाहनवाज सर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा कि किस मकसद के हवाले से, किस मकसद से इस मेले का इनकाद किया जा रहा है?
शुक्रिया LAZAWAL चैनल और मेरे भाई जान मोहम्मद साहब और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत अच्छी कवरेज करते हैं, लोग चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से हाइप देते हैं। बुनियादी बात यह है कि एकेडमी का मंडेट यही है कि हमारी यहाँ की लोकल ज़बानों को, लोकल कल्चर को, फ़नून लतीफ़ा की जितनी भी सूरत हाल है, इसको प्रिज़र्व भी करे और इसको प्रमोट भी करे। उसी हवाले से गोजरी शोबा यहाँ एक बड़ा जानदार शोबा है, जिसकी जिसको तीन चार साल से मैं इसकी हेडशिप कर रहा हूँ। तो आज बहुत सारे प्रोग्राम हमने माजी में भी किए और आज का ये जो प्रोग्राम हमारा है, ये फोक फेस्टिवल है, म्यूज़िक फोक फेस्टिवल, ये गोजरी लोकगीत मेला जो दो रोज़ा यहाँ पर चलेगा और जिसमें हमने पूरे जम्मू कश्मीर से, यानी अनंतनाग से लेकर दूर दूर तक, यहाँ पुंछ राजौरी से लेकर कठुआ और तमाम सारी रियासत के लोगों को बुलाया है, जिसमें गोजरी के हमारे बड़े बड़े अच्छे फ़नकार, गुलूकार लोग जो हैं यहाँ आ रहे हैं और उनमें भी नौजवानों को ज़्यादातर हमने तरजीह दी है, प्रेफर किया है, क्योंकि नई नस्ल को भी आर्ट में, कल्चर में और इसमें ख़ासकर इसमें गाने के सिलसिले में आना चाहिए। तो ये हमारी कोशिश रहती है। तो गोजरी शोबा जो हमारा है, इसने आज दो रोज़ा गोजरी लोकगीत मेले का इनकाद किया है अकेडमी में, जो अभी शुरू होगा, यानी आज छब्बीस तारीख को साढ़े दस बजे के एल सहगल हॉल में। तो हमारी कुल कोई बीस पार्टियां हैं, बहुत बड़े पैमाने पर हम इसको मुनअकिद करने जा रहे हैं। दो रोज़ा तक चलेगा, चार सेशन उसके होंगे, दो सेशन आज होंगे, दो सेशन कल होंगे। <clears throat> तो मैं समझता हूँ कि इस तरह ये बहुत, इसकी बहुत अहमियत है, बहुत ज़रूरत है, ताकि हमारी ज़बानों का तहफ़्फ़ुज़ हो सके, हमारे हमारे कल्चर की प्रिजर्वेशन हो सके और हमारी उन तमाम रवायात का जिनका जिनके हम पासबान हैं, जिन्हें हम जिन्हें जिनके तहत हम यहाँ काम कर रहे हैं, ताकि वो सारी चीज़ें जो हैं वो प्रिजर्व हों आने वाली नस्लों के लिए। और हम चाहते हैं कि हमारी ज़बानों की तरफ जो हैं अपने लोग जो हैं अपनी ज़बानों की तरफ, अपने कल्चर की तरफ राग़िब हों, तो ये हमारी कोशिश रहती है।
जी, अगर हम मौजूदा दौर की बात करें तो गोजरी ज़बान और कल्चर को किस तरह से फ़रोग़ देने की ज़रूरत है, क्या कुछ कहना चाहेंगे लोगों से, किस तरह से अपनी ज़बान को फ़रोग़ दिया जाए?
पहली बात तो ये है कि ज़बानों की पुश्त पनाही तो खैर हो रही है बहुत अच्छे तरीके से। मैं समझता हूँ कि हमें इस बात पर कोई गिला नहीं है। बहुत अच्छा काम ज़बानों का हो रहा है, गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा हमें वो दे रही है, ज़बानों के लिए तआवुन दे रही है। बुनियादी बात यह है कि ज़बानों को स्कूलों में पढ़ाया जाना चाहिए, सबसे पहली बात यह है। जब ये ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर पढ़ाई जाएगी, जब ज़बान की वो हैसियत बनेगी, नए लिखने वाले भी इसकी तरफ आएंगे और कई नौजवान लोगों की रोज़ी रोटी का मसला ज़बान के साथ जुड़ जाएगा। तो ये एक बड़ा बेहतरीन अमल है किसी भी ज़बान को बचाने का। जब सरकारी पुश्त पनाही उसके बड़े पैमाने पर होती है तो ज़बानें जो हैं वो सदियों नहीं बल्कि हज़ारों साल तक ज़िंदा रहती हैं। ये बहुत ज़रूरी है। पब्लिक के सहारे ज़बान ज़िंदा तो रहती है, जिन लोगों की मादरी ज़बान है वो ज़रूर बोलेंगे, लेकिन बदलते दौर में जो ये साइबर स्पेस का दौर है, ये जो आंधी चल रही है साइबर स्पेस की, टेक्नोलॉजी की, इकनामियात की सदी की, इसमें ज़बानों का जब तक सरकारी पुश्त पनाही न हो तो ज़बानें जो हैं वो वो जो हैं वो उस तरीके से फूल फल नहीं सकती हैं। तो जैसे गोजरी ज़बान है, पंजाबी है, पहाड़ी है, जितनी भी हमारी लोकल ज़बानें हैं यहाँ बोली जाती हैं, तो मैं ये हुकूमत से भी और ये अपील करता हूँ कि इन ज़बानों को भी ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर पर इंट्रोड्यूस किया जाए और इनको स्कूलों में जो है वो इनको पढ़ाया जाए, बल्कि इनमें पढ़ाने वाले लोगों की ट्रेनिंग होनी चाहिए, इनमें जो उसातिज़ा हैं वो अपॉइंट किए जाएं ताकि जो ज़बान है, ज़बान जो है वो कई सदियों तक सफ़र कर सके अपना और तरक्की के साथ और बावकार तरीके से ज़बान जो आगे बढ़ सके। तो ये बहुत ज़रूरी बात है, ये ख़ास बुनियादी बात है। दूसरी ये है कि हमें जो हमारी हमारी जो हमारे हमारे लोग हैं कंसर्न ज़बानों के साथ जिनका ताल्लुक़ है, जो बोलते हैं अपनी मादरी ज़बान को, उन लोगों को चाहिए कि अपने घरों में, अपने कबाइल में, अपनी कौम में, अपनी बरादरी में, अपनी ही ज़बानों में, अपनी ही बोलियों में, अपने ही कल्चर में रहना सहना सीखें। कोई भी कल्चर दूसरे कल्चर से सुपीरियर या इन्फीरियर नहीं होता है, कोई भी ज़बान बड़ी या छोटी नहीं होती है। ये हमारे सोचने के सिलसिले हैं सारे। जो बड़ी बड़ी बैनुल अक़वामी ज़बानें थीं वो आज ख़त्म हो गई, उनकी जगह दूसरी ज़बानें आ गई हैं। इसी तरह ये है कि ये सदी का इनकलाब है। मैं ख़ास कर गोजरी के हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि इस ज़बान का <clears throat> साइबर स्पेस के साथ जुड़ना बहुत ज़रूरी है और वो जुड़ भी चुकी है इंशाअल्लाह। दूसरी सूरत में यह है कि यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज लेवल पर इसका पढ़ाया जाना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि इसमें रिसर्च हो, इसमें ये चीज़ें किताबें लिखी जाएं, इसमें लोग अपने का काम करें, अपने कल्चर को देखें, समझें, सुनें और उसको लेकर आगे चलें। ये बहुत ज़रूरी काम है। इसी सारे सिलसिले के के मद्देनज़र के तहत हमने जो है अकेडमी का ये खैर मैंडेट भी तो है हमारा, हम करते हैं, बड़े बड़े लेवल पर कॉन्फ्रेंसें हमारी होती हैं, हमारे छः सात शीराज़े छपते हैं, दो चार दस पब्लिकेशन भी छपती हैं, तो साल की बीस बाईस पब्लिकेशन हम निकालते हैं गोजरी में। हम अपने लोगों को तकसीम भी करते हैं, बांटते हैं, लेकिन ज़रूरत इस बात की कि इन किताबों को स्कूल्स में, गुजर हॉस्टल्स में, लाइब्रेरीज़ में पढ़ाया जाए, ताकि जो हम रिसर्च कर रहे हैं वो आने वाली नस्ल के लिए एक फ़ायदेमंद साबित हो।
और हमें उन्हें भी पता लगे कि हम किस महाज पर कितना बड़ा काम कर रहे हैं। तो ज़बानों की जो प्रिजर्वेशन है, जो हिफाजत है, इसके लिए बहुत ज़रूरी चीज़ ये है कि इनके अंदर जो इसका तमदनी, उसका लिटरेरी और इसका सकाफ़ती जो एहया है, उस पर फोकस किया जाए, उस पर नज़र रखी जाए और उसे मसलसल जो है उसे ऑर्गेनाइज़ किया जाना चाहिए, ताकि लोगों में ये बात फैले और लोग अपनी ज़बानों के साथ, अपनी बोलियों के साथ, अपने कल्चर के साथ, अपने तमद्दुन के साथ, अपनी सकाफ़त के साथ जुड़ सकें तेज़ी के साथ। तो इसी सिलसिले में आज हमने दो रोज़ा फोक फेस्टिवल का इनकाद आज के एल सहगल हाल में किया है, जिसकी जिसका इनागुरल सेशन साढ़े दस बजे है।
बिल्कुल। शाहनवाज साहब, क्या मैसेज रहेगा ख़ासकर जो हमारे गुलूकार हैं, फ़नकार हैं उनके लिए, क्योंकि उन्हीं की वजह से ये इस मेले में चार चांद लगाए जाएंगे, उनके लिए क्या कुछ मैसेज रहेगा?
ग्यारह के बीच हम शुरू करेंगे।
क्योंकि दो दिन का ये प्रोग्राम है, कुछ लोगों को अभी पता नहीं होगी, क्या मैसेज रहेगा उनके लिए?
मेरी गुजारिश ये तमाम उन गुलूकारों से है कि जो हमारे यहाँ आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उसके अलावा भी हमारे पास बहुत बड़ा चंक है। हमारी दफ्तरी मजबूरियाँ होती हैं, फिर भी हमने बीस पार्टियों को, कोई कम काम नहीं है, बहुत बड़ा काम है ये, बीस फन पार्टीज़ जो हैं वो आ रही हैं। तो गोया बहुत सारे चालीस पचास के आसपास हमने फ़नकारों को बुक किया है। दूसरी सूरत में दूसरी बार जो है हम उन दूसरे जो है लोगों को बुलाएंगे जो जो आज की दिन पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। और मेरी ये ख्वाहिश और गुजारिश भी है तमाम उन लोगों से जो इस वक्त सुन रहे हैं, देख रहे हैं, ताकि वो इस मेले में भारी भरकम जो तादाद में शिरकत करें और यहाँ लुत्फ़अंदोज़ हो जाएं। और फिर गाने का एक सिलसिला जो है लोगों का, कैसे फ़ोक गाया जाता है, फ़ोक की क्या ज़रूरत है, ये सारी सूरत हाल जो है ये बहुत ज़रूरी है। और जो भी इसको देखने सुनने वाला है, मेरी उससे ये इल्तमास है, दरख्वास्त है कि वो इस मेले में जो है वो शिरकत करे, ताकि जो है ताकि ताकि जो है उसे मालूम हो और ये दूर तक इसकी जो इशाअत जाए और ताकि लोग आने वाले वक्त में इसे सुनें भी और जो लोग रह गए हैं उन्हें वो आके देखें, ताकि उन्हें दूसरी बार जब उन्हें हमारे साथ पार्टिसिपेशन करनी पड़े तो उन्हें मालूम हो कि किस तरीके से गाया जाता है। और इसका मकसद ये भी है कि जो जो लोग भी जहाँ जहाँ जिस जिस कोने में हमारे जम्मू कश्मीर में गाने से ताल्लुक़ रखते हैं, ताकि वो जो है वो सुने, देखें और उनके जो टैलेंट है वो भी सामने लाया जाए और वो लोग भी जो है वो आकर यहाँ पार्टिसिपेशन करें। असल में इसका मकसद यही है।
जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ डॉक्टर शाहनवाज़ चौधरी जी। आपको बता दें कि दो रोज़ा गोजरी लोक गीत मेले का इनकाद हो रहा है के एल सहगल हाल में। सभी लोगों से हमारी ये गुजारिश रहेगी कि वो इस मेले में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और ख़ासकर जो हमारे गुलूकार हज़रात हैं, फ़नकार हज़रात हैं, वो भी आएँ। जिन्हें इस बार मौका नहीं मिला है उन्हें अगली बार मौका मिल जाएगा। लेकिन ये ऐसी ये ऐसे फेस्टिवल होते हैं, ये ऐसे मेले होते हैं जिनमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आएँ और यहाँ पर कुछ ना कुछ सीखें। ऐसी मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए LAZAWAL NEWS। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त।